Hello everyone, welcome again to our channel. आज हम करने वाले हैं दिमाड से रिलेटेड ही एक और टॉपिक जसमें हम डिसकर्स करेंगे elasticity of demand. पिछली वीडियो में हमने डिसकर्स किया था demand के बारे में और आज डिसकर्स करने वाले हैं elasticity of demand के बारे में. जो word है हमारा elasticity, वो क्या represent करता है कि आप कितना उसमें परिवर्तन कर सकते हो, उसको कितना ज़ादा खीच सकते हो या उसमें चेंच कर सकते हो, यहाँ पर कि रबर बैंड है, इसमें elastic लगी हुई है, यह elastic हम इसको बोल सकते हैं, लेकिन जो जितना हम इसको खीचना चाहेंगे, यह उतना ही खुलता जाएगा, और जैसे हम इसको कम करना चाहेंगे, यह कम होता जाएगा, क्यों क्योंकि इसकी elasticity इतनी है, इतनी एक मेज़र कर सकते हैं, कि इसकी elasticity सिफ इतनी ही है, यानि उसमें कितना change किया जा सकता है, और demand के बारे में जब हमने पढ़ा था, हमने डिसकास किया था, कि जैसे जैसे आपका price change होता है, वैसे वैसे आप अपनी quantity भी change कर लेते हो, यह marker अगर मुझे 200 रुपे का मिल रहा था, तो मैंने दो marker खरीद लिया, बट वहीं पर अगर इसका price बढ़ करके 35 हो जाता है, तो मैं दो की जगे एक marker ही खरीदूँगे, तो यहाँ पर इसके price में change हुआ, तो उसकी वज़े से मैंने demand में change कर दिया, अब वो कम हुआ या जादा हुआ, उसके according होगा कि वो product क्या है, क्या उसके demand का low applicable है या नहीं, तो इसलिए हमारे price में जो change होता है, या किसी चीजों में change होता है, तो वहाँ पर मैं उस product की जो quantity है, उसमें भी change कर देती हूँ, उसके demand के लिए change कर देती हूँ, कितना change करूँगी वो हम discuss करते हैं, elasticity of demand में, तो चलिए पहले start करते हैं, इसके definition से, इसक change in one of the variable on which demand depends, यानि कि जिन-जिन variable पे हमारे demand depend करती थी, कौन-कौन से variable थे, हमारा price हुआ करता था, हमारे जो compliment goods हो गए, subsidiary goods हो गए, income consumer की, taste and preference, consumer acceptance, और बाकि other factors, जो हमने पिछले वीडियो में किये थे, इन सब variable में जब changes आते हैं, उसके कारण जब आपके demand में changes आते हैं, वो आपकी क्या होती है, more prescribably elastic of demand is the percent change in the quantity demand divided by percent change in one of the variable on which demand depends, देखें यहां पे आपको दिखाया गया है कि किस तरीके से आप देख सकते हो, कि जो आपके demand है, वो कितनी elastic है, elastic यानि कि कितना change आप उसमें कर सकते हो, ज़रूरे नहीं है, आप हर product के लिए आपके demand elastic हो, जैसे कि कुछ products ऐसे होते हैं, जो कि आपको चाहिए ही चाहिए होते हैं, जिसके लिए आप, अगर आपको नहीं मिले तो आपके लिए जान पे भी बन सकती है, medicines हो गई कुछ ऐसी, तो उनके लिए क्या है, उनके लिए आपकी जो मांग है, वो उतनी ही रहेंगी, जो टिमांड है कम जादा कर सकती हूँ, तो यह क्या हुआ, यह elastic हुआ, इसका जो टिमांड है, वो elastic हुआ, अब उसको measure कैसे करते हैं, कैसे पता चलेगा, किस product की elasticity है, वो कितनी है, या किस product की elasticity जादा है, या किस की कम है, उसको जानने के लिए यहाँ पे हमें एक formula दिया गया है, जिसमें बताया गया है, कि अगर आप elasticity निकालना चाहते हो, किसी भी product की, जो की price पे dependent है, यहानि की, अब भी हम देखते हैं, कि इसके जो other, जो features होते है, other जो आपके determinants होते है, वो same रहेंगे, उसमें कोई change नहीं है, जैसे substitute goods हो गया, complimentary goods, preference और आपके expectations, उन सब में कोई change नहीं है, change किस में हो रहा है, सिर्फ price में हो रहा है, तो कैसे निकालोगे इसकी जो आपकी elasticity है, तब आप यह निकालोगे, percentage change in quantity demanded, यानि कि जो price कम हुआ है, या जादा हुआ है, उसकी वज़े से आपने इस product की, जो quantity थी, उसमें कितना change लाया है, पहले दो लेते थे, अब एक लेने तो कितना change आया है, 15 का change आया है, तो upon में यहाँ आपके पास आजएगा 15, तो इस तरीके से आप अपना निकाल सकते हो, price elasticity, अब देखो एक और चीज है, यहाँ पे इसने सीधा-सीधा भूला हुआ है, percentage change in quantity demanded upon percentage change in price, पर इसको अगर आप और थोड़ा खोलके लिखोगे, कै से आपका formula मना है, तो वो देखिए, सबसे पहले percentage change हो रहा है, तो percentage change in quantity demanded upon percentage change in price, अब देखिए, जब भी आपको percentage निकालना होता है किसी चीज़ का, कि उसमें कितना change आया है, तो आप कैसे निकालते हो, percentage निकालना होता है कि कितना change आया है, तो सबसे पहले आप निकालोगे ठीक है जो change है यानि कि मेरा जो price था वो पहले था कितना 20 रुपे फिर हो गया 35 रुपीज उसे के साथ साथ पहले में कितनी quantity ले रही थी एक और दो और अम मैंने ले ली एक तो उपर है quantity demanded तो सबसे पहले देखते हैं जो quantity थी उसमें कितना change आया है एक change आया है तो यहाँ पे आजाएगा change in quantity अब पॉन में जो आपकी पहली quantity थी यानि कि जो पहले आप मांग रहे थे तो कितना मांग रहे थे आप पहले दो quantity मांग रहे थे तो original quantity अब इसी को आप देखो तो into hundred क्यों क्योंकि हम यहाँ निकाल रहे हैं percentage हम percentage की बात कर रहे हैं upon में हम इसमें क्या रखेंगे upon में हम रखेंगे price से related चीज़े price हमारा कितना था पहले 20 तो यहाँ पे change in price अब कितना हो गया 35 कितना change हुआ है 15 का तो यहाँ पे आएगा उपर 15 upon में जो आपका original price था यानि change होने से पहले का price तो यहाँ पे original price जो कि कितना है आपका 20 into hundred तो इस तरीके से आपका यह concept बन जाएगा अब इसी को आप और short कर दीजिए तो यहाँ पे आपके पास है quantity का change quantity का change तो quantity का change अब quantity का change के नीचे आपके पास क्या है original quantity जिसको denote किया जाता है सिर्फ q से सिर्फ q से अब यहाँ पे hundred and hundred आप cancel कर दीजिए दोनों का क्योंकि यह दो कि जो नीचे है वो उपर आजाएगा और जो उपर है वो नीचे चला जाएगा अब यहाँ पे देखिए यह कितना है यहाँ पे आपके पास original price है तो यहाँ आ गया p upon में यहाँ पे क्या है price में change तो change in price तो इस तरीके से आपका यह short formula बनके आ जाता है यानि कि quantity में कितना change है by quantity और into price और price में change क्यों के आगे जहाँ पे यह rectangle है इसका मतलब change और सिर्फ जो Q और P है यानि कि original price और quantity इस तरीके से आपका पूरा यह formula बनता है यहाँ पे आपका formula उल्टा लिखा हुआ है तो यह आप नोट करते वे ध्यान रखिएगा तो इस तरीके से आपका change बनता है अब एक और चीज़ देखिए यहाँ पे अभी हमने यह जो concept किया था यह price का अगर इसी को मैं solve करना चाहूं तो यहाँ पे मेरा कितना आएगा quantity में कितना change हुआ है मेरे पास one का original quantity कितनी थी मेरे पास two into price वहीं पहले price कितना था 20 का और price में आप change कितने का हुआ है price में 15 रुपे का change हो गया है अब आप इसको solve कर लीजे और इसका answer आपको मिल जाएगा इस तरीके से आपके questions पनते हैं और ऐसे ही आपको questions solve करने होते हैं यह formula लगा कि तीनो formula कुछ लग नहीं है बस इसको solve करके ही दिखाया गया है तो अगर आपको यह लिखके आना है तो आप आसकते हो बट exam में कोशिश कीजेगा इसको थोड़ा अच्छा से represent कीजेगा जैसे change in quantity upon में quantity का price जो आपकी पुराने quantity है original quantity ठीक है ताकि वो examiner को देखके समझा जाए examiner यह short forms नहीं देखता यह सिफ आपको explain करने के लिए हमने बताया है चलिए next one is the degree of price elasticity of demand अब देखे जो आपकी price की elasticity है ज़रूरी थोड़ी थोड़ीना है कि price change होगा तो आप quantity भी change कर दोगे हमने कई ऐसे product पड़े है जिसमें हमने देखा था कि आपका price भी बदल रहा है बट ज़रूरी नहीं था कि हमारा quantity भी बदल रहा है जैसे हमने बहुत सारे topics इसके बारे में देखी थे discuss क आपके future expectations हो गई और यह सारे आपके points थे यानि कि ज़रूरी नहीं है कि price change होगा तो elasticity जो आपका demand है वो change होगा ही होगा it means जो आपकी elasticity है वो भी different different रहेगी है न ज़रूरी नहीं है कि एक ही तरही की elasticity हर प्रोटक्ट के लिए होगी तो उसी के तोर पे आपकी चो elasticity है वो पाच तरीके के यहां पर degree बना देती है पाच degree degree मतलब वो नहीं 90 degree 180 degree नहीं यानि कि ऐसे points जहां पे वो elasticity को explain किया गया है let's say an example perfectly in elastic demand यानि कि कितना भी price change कर दीजे quantity वही रहेगी for an example आपकी जो cancer की दबाईया हो गई या कुछ ऐसे products हो गए जिनके बाले में आपको चाहिए ही चाहिए जाहे price बढ़ रहे हो चाहिए कम हो रहे हो you will go and buy that products तो उसके लिए quantity same रहेगी price आपके उपर जाएगा तब ब इतनी quantity रहेगी कम होगा तब इतनी quantity रहेगी यानि price बढ़े तो बढ़े अपने को फरक नहीं पढ़ता तो यहाँ पर क्या है elasticity जो है उस product की वो zero है zero यानि कि price कितना भी change हो जाया है यहाँ पर product के quantity में कुछ भी difference नहीं आएगा quantity में कुछ भी change नहीं आएगा जैसे देखो example हम यहाँ पर ही ले लेते हैं जो हमारा formula होता है delta q change in q by q into p by change in p अब देखो यहाँ पर मालो p जो था हमारे पास पहले 5 था उसके बाद यह 10 है उपर और यह हमारा है जो 2 मान लेजिए यहाँ पर आपकी जो quantity में change आया है वो कुछ भी नहीं आया zero है ठीक है पहले quantity 10 थी अब भी 10 है into p यानि कि जो अब आपका जो p price था पहले का वो कितना ह 5, change कितना है price में हम उपर वाला ले ले लेते हैं यानि 5 रुपे का change आया है तो इसमें देखे कितना difference आ रहा है इसमें कितना matter कर रहा है वो क्या चीज़ चेंज कर रही है इसको आप multiply करोगे zero हो जाएगा यहाँ पे by 50 हो जाएगा zero ही आएगा इसमें कुछ चेंज नहीं आ तो यह पहले डिगरी हुई आपकी elasticity की यानि कि elasticity आपकी perfect in elastic हो सकती है उसके बाद next one is the perfect elasticity demand perfectly elasticity का मतलब क्या है यानि कि price उसका same रहे चाहे price उसका same रहे quantity कम जादा होती रहेगी जिसको denote किया जाता है आपका elasticity जिसको denote होता है हमारा एक infinite का जो sign होता है उससे यानि कि price constant है but still जो आपकी quantity है वो कम जादा कम जादा हो रही है तो यह product कैसा है perfectly in elastic demand next one is your unit elastic demand unit elastic का मतलब क्या होता है जहाँ पर में जितना change हुआ है यानि कि जो हमारा formula था उपर हमारा जो demand था और upon में price था उसमें जितना भी change हुआ है वो तोनो equally हुआ है यानि कि ज demand में हुआ है यानि कि price में जो change है और demand में जो change है वो दोनों आपके same है अब देखिए उसको कहा जाता है आपका unit elastic demand मालेचे price में जो change हुआ है आपका 100% हुआ है और quantity में पी आपका 100% change हुआ है तो यह आपका cancel हो के आजाएगा one which means कि इसकी जो elasticity है वो unit elastic demand है दोनों में equal change ह रहा है जैसे price यहाँ पर 10% कम हुआ तो quantity 10% से बढ़ गई तो इसका demand सेम आपका रहेगा उसी तरह relatively elastic demand यहाने कि जो आपका elasticity है जो demand की वो क्या है वो जाधा है एक से एक से जाधा कब होगी जब उपर की value नीचे की value से जाधा होगी उपर की value नीचे की value से जाधा होगी वन पॉइंट आता कब आता है जब उपर की value जाधा होती नीचे की value से और वो कब होता नीचे की value denote करती है आपके price को और उपर की value denote करती है quantity को quantity में जाधा change हो रहा है compare to price में जितना change हो रहा है तो यहाँ पे price 10% से खट रही है और वही quantity 30% से बढ़ गई है यहाँ पे आपके क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका elasticity हो जाएगा more than one वहीं अगर इसको थोड़ा सा उल्टा कर दे यानि की relatively in elastic demand जहाँ पे आपका जो price है वो जाधा बढ़ रहा है quantity कम बढ़ रही है price जाधा बढ़ रहा है और quantity कम बढ़ रही है तो इसका मतलब क्या होग यह zero point something कुछ अंसर आएगा जो कि एक से कम होगा तो जहाँ पे एक से कम elasticity होती है वहाँ relatively in elastic demand कही जाती है एक से कम कब होगी जब price में जो change आया है वो जाधा है और quantity में जो change आया है वो कम है percentage change जो आया है वो कम है तो देखें यहाँ quantity में आपका 5% change आ रहा है वहीं पे आप price आपो नीचे आगया और उसके ऊपर रोल गया वो था 5% तो यहाँ पे आपका जो answer आएगा वो एक से कम आएगा so this is your relatively in elastic demand एक और चीज में आपको यहाँ पे बताना भूल गई वो एक और add कर देती हूँ जब आप change करोगे quantity या price में तो एक चीज आपकी positive रहेगी एक negative र low है उसमें यह बोला गया है कि जैसे जैसे price बढ़ेगा और quantity कम होती जाएगी price घटेगा quantity बढ़ती जाएगी यानि कि एक चीज आपकी negative होगी और एक positive होगी तो जब आप यह question करोगे तो एक चीज आपकी negative जरूर होगी बट वो आपको answer में नहीं show करनी है वहाँ पे आप आपको negative के sign नहीं दिखाने है तो इसलिए वो चीज आप ध्यान रखेगा next one is your measurement of price elasticity of demand अब आप कैसे measure करोगे कि आपकी price elasticity demand की कैसी है कितनी है तो पता चल गया elasticity कितने type के हो गई आपकी एक तो बिल्कुल inelastic है जिसमें कुछ change नहीं आएगा zero हो गई next one is your infinity जहाए कितना भी price उपर नेची हो जाए quantity आपकी आगे पीछे होती रहेगी ठीक है अलग-अलग method आपको दिये गए है percentage और ratio और proportional method तो तीनों नाम है जो एक ही concept है कि percentage method ratio method और proportional method next one is total outlay method कि total कितना आपने expand किया है उस पे the point और geometrical method the rk method सबसे पहले percentage method जो हमने अभी discuss किया था जहाँ पे हमने देखा था percentage change in quantity आप हमें percentage change in price वाला next one जो है वो है आपका total outlay और expenditure method यानि कि आपने उस पे पूरा खर्चा कितना किया मैं पहले जो marker लाती थी मैंने उन सब पे पहले कितना खर्चा किया था 200 रुपेगा खर्चा करके 10 जो marker में लेके आ गई अब क्या हुआ उसके price पढ़ गई तो मैंने अब total खर्चा कितना किया इस पे मैंने 180 का खर्चा किया या 160 का खर्चा किया यानि ज़ग total expenditure था वो मेर इसमें घट गया तो जो second method है हमारा total expenditure method और outlay method इसमें हम देखते हैं कि आपने कितना उस पे expense किया है total कितना expense किया है तो देखें यहां पे हमने एक example लिया है पहले 5 रुपे का price था तो you guys were demanding 20 units and when the price falls and जो 4 रुपीस का price हुआ तो आपने 25 रुपीस जो थे 25 यूनिट लेने तो it means पहले आप 100 रुपीस खर्च कर रहे थे अभी भी आप 100 ही खर्च कर रहे हो आपकी demand जो थी जो भले ही बढ़ गई लेकिन जो total expenditure है वो same ही है पहले भी मैंने मारकर्स में 200 रुपे खर्च करती थी अभी भी 200 रुपे खर्च किया है तो इसका मतलब क्या है जो elasticity है वो क इसका बढ़ गया पले आप 100 रुपे का लेते थे total आप आपने 120 कर दिया तो इसका मतलब जो elasticity है वो कैसी है आपकी एक से जादा है यानि equal से जादा आप उस पर खर्चा कर रहे हो expenditure आप उस पर जादा कर रहे हो तो यह हो गया आपका elastic जब जादा खर्च करते हो तब क्या ह होता है elastic next one में क्या है आपका total expenditure ही खट गया तो inelastic यानि कि आपने उस पर जादा आपना खर्चा नहीं कि आपने उसको कम कर दिया demand कम करने लग दे तो inelastic इसकेस में आपकी 3 points ही बना कर गई यहां दिखाए गई है एक equal to 1 less than 1 more than 1 and less than 1 तो यह था आपका total expenditure का method the next one is your the point method of geometric method point method or geometric method यानि कि जो graph आप उसका बनाओगे demand का जो graph बनाओगे अगर उसका point इस type में बनता है तो वहां पे क्या होगी elasticity को वो show करेगा और उसके लिए क्या method है उसके लिए आपके पास यह formula दिया गया है देखें यहां पे आपके पास एक graph बना हुआ है यह method बोलता है कि जो lower segment of demand curve है यानि कि जिस point पे आपको देखना है कि उसके elasticity कितनी है उस point से नीचे का point आप लेकर कि क्या कीजिए यहां रख देजिए और upper segment of the demand curve और उस point से उपर का जो portion है वो लेकर कि आप नीचे रख देजिए इसमें हमने नाम दिया हो है ABCDE तो यहां पे इस graph के according आप देख यहां पे क्या जाएगा 0 upon में क्या जाएगा यह पूरा portion आपका upon में जाएगा यानि D से लेकर के E का point DE जो है यहां पे आपका जाएगा 0 upon में DE तो इसका अंसर क्या एगा 0 यानि कि इस point पे जो elasticity है वो क्या है 0 है वहीं इससे थोड़ा उपर चले जाएगे अब इसकी elasticity upon में आपका C से लेकर के E का point C से लेकर के E का point which is less which is less than 1 जो 1 के कम है 1 से कम है वहीं अगर आपको इस point का B point का elasticity देखना है तो इसका portion जो है वो इस portion के equal है यानि यह पूरा line आपका इस line के equal है it means जो यहां पी elasticity है वो 1 है same यहां पे आप देखिए इसके नीचे का point क्या है जा जादा हो गई एक से और इस point पे आपके elasticity infinity हो गई की price इतना ही रहेगा पर आपके demand जो है वो quantity change होती रहेगी so it is your third method method exam के लिए कुण कुण से method आपके लिए important है एक तो आपका percentage method बहुत important है next one आपका expenditure method important है और उसके बाद यह method जादा important नहीं है बट आपके लिए theoretical question में या short note में यह question आ सकता है the arc elasticity method यह क्या कहता है the arc elasticity is a measure of the average elasticity यहाँ पर क्या बात करते है average elasticity की elasticity at midpoint that connects the two points and the demand curve यानि यह एक demand curve पे आपने दो point ले लिए उस दो point को आपने connect कर दिया और उनका एक average elasticity आप यहाँ पे निकाल रहे हो जिसके लिए formula आपको यहाँ पे same दिया हुआ है quantity one minus quantity two by quantity one plus quantity two यानि कि जो पहले quantity थी और अब की quantity है और इस तरीके से यहाँ पे आपको यह explain करके दिखाया गया है जादा important नहीं है बिट स्टिल आप एक बार उसको देख लीजेगा determinates of price elasticity of demand कौन कौन सी चीजे है जो price elasticity demand की दिखाती है या उसको measure कर जो उसको देखती है क्या determine करती है यह कलेजे किदन का उस पे influence होता है first one is availability of substitutes यानि कि जैसे ही आपको बताया था अगर इस marker का कोई substitute है जैसे sketch pen अगर कोई है या pencil कोई ऐसी pencil आगई जो whiteboard पर भी लिखने लग गई तो इसका substitute क्या हो सकता है या फिर बहुत ही easy example चाय और coffee का substitute है तो अगर एक चीज की price बढ़ती जाएगी तो दूसरे product पे हम ज कि उस product को लेकर के elasticity जादा होगी आप उसको जादा quantity उसकी छोड़ सकते हो आपको problem नहीं है कम quantity में आप गुजादा कर लोगे position of a commodity in a consumer's budget अगर आपके budget में कोई ऐसा goods है जैसे कि LED आपको लेना है बट आपको क्या करना है उस पर बहुत जादा पैसा खर्च करना है और उसक क्या कोगे हम उसको नहीं लेते elasticity उसकी जादा हो गई किसी चीज की commodity की अगर आपके budget में जादा पैसा लग रहा है तो आप उसको कम खरीदना ही कभी कबार पसंद करोगे nature of the need that commodity satisfy अगर आपका कोई ऐसा product है commodity है जो आपको चाहिए ही चाहिए जो आपकी need है तो उसके लिए आप खर्चा करोगे number of uses to which a commodity can be put कुछ ऐसे products होते हैं जो आपके तीन तीन चाहिशा चीजों में आप लगा रहे हो या use कर रहे हो तो उसके उपर भी आपके depend करती है time period अगर आपके पास बहुत लंबा time है यानि कि आपके पास जैसे कि आपको कल file submit करनी है assignment submit करने है आप ग महीना दो महीना होता तो आप कहते हैं कि नहीं रहने मैं कहीं और से ले लोगा consumer habit जैसे कि हमने बात की थी lockdown के बाद जैसे ही हमारी अच्छी अच्छी दारों की दुकाने जैसे खुली थी तो काफी सारे जो consumer थे जिनकी वो habit थी वो उसको खरीदने चले गई यानि कि price कितना भी बढ़ गया बट उनकी दिमांड थी वो उतनी ही रही है यह के लिजिए उससे भी जादा हो गई तो वो क्या है consumer की habit के उपर भी depend करता है कि क्या आप उसके लिए demand के लिए elastic है या नहीं है tight demand जो कि आपके demand बंदी हुई है next one is income elastic of demand income elastic of demand यानि कि जैसे जैसे आपकी income बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आप उस product के लिए demand भी बढ़ाते जाओगे या घटाते जाओगे अभी तक हमने देखा price elasticity जिसमें हमारा main point क्या था कि price के बढ़ने पे या कम होने पे हमारी demand कम ज जादा हो रही है तो उसके according कि आपके demand में परिवरतन आएगा या नहीं तो जरूर आएगा उसके लिए क्या formula है EY पहले हम करते थे EP जहां पर price को हम determine price related वो होता था बट यहां पर income related है तो EY percentage change in quantity demand आपने कितने quantity demand जो थी वो change कर दी upon में percentage change in income income में आपका कतना change आया है तो यहां पर भी आपका same situation है zero income elastic जहां पर आपका zero change होती है इसके example है sold होगे आप खरीदोगे खरीदोगे negative income elastic जैसे कि negative income चली जाती है negative impact पड़ता है आपका जो elasticity है वो कम होती है zero से भी कम हो जाती है कैसे जिसे जवार है आपके income बढ़ गई है तो आप जवार जैसी product क्या करो होगे कम खरीदोगे और बाकी की चीज़े जादा खरीदोगे तो वहाँ पर आपका यह less than zero हो जाएगा यूनिट्रे income यानि कि दोनों में same changes आ रहे हैं income elastic greater than unity जैसे luxuries good हो गए वहाँ पर क्या होगा वहाँ पर जितनी जादा आपकी demand आप बढ़ाओगे चाहे आपकी income आपको और अच्छे से समझा जाएगा तो यह थी income की बात अब बात कते हैं cross elasticity यानि कि एक product जो की है उसके price में change आया है तो दूसरे product के demand में change आ गया जो बात कि थी cross elasticity चाहे वह आपके substitute goods हो या फिर आपकी complimentary goods हो तो उनके लिए भी आपके पास एक formula है change in demand of x यानि किसी एक product के major demand में change आया है upon a percentage change in price of another course जो कि मान लेजिए y है तो इसके लिए क्या हो जाएगा इसके लिए आपके पास formula हो जाएगा change in quantity of x change in price of y हम price किसी और product का लेंगे और quantity दूसरे product का लेंगे बाकी formula same है जो हमने price वाले में देखा था यह जो x और y लिखा हुआ यह सी product को define करता ह है तो इसके लिए आप formula में confused मत होएगा now the next one is advertisement elastic advertisement elastic यानि कि आपने आपकी कोई company है और आपने क्या किया आपने advertisement का expense बढ़ा लिया ताकि जादा से जादा लोगों को आपकी product के बार में पता चले और उसकी demand बढ़ जाए तो इसको जानने के लिए क्या है change in demand upon a change in advertisement expense जितना आपने expense किया आपने advertisement में उसके according आपके demand कितनी change हुई है तो यहाँ पर percentage change in quantity और change in आपका advertisement तो इस तरीके से आपका पूरा elasticity of demand की revision आज खतम होती है I hope आपको समझाया हो अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज आप हमें comment box में पूछ सकते हैं अगर आप चाते हैं को पर्टिकुलर टॉपिक पर हम वीडियो बनाएं तो आप उसका जो अपनी बुक में से हमें उसकी फोटो भेज सकते हैं उसको अच्छे से explain करने के कोशिश करेंगे thanks for watch